बारिस के दौर अभी भी जारी है बारिस का पानी सिविल एस्पिताल के बेस्मेंट में भी गुज गया जिसके चलते है एस्पिताल से मरीज्जों को निकाला जा रहा है वही कल राद भी राजओड में साथ इंच बारिस हुई थी आपको बता दे कि मुसलाधार बारिस की वज़े से राजकोर्ट में आजी टूप वांत के चार गेट खुलने पड़े निचले इलाकों में फसे लोगों को सुरच्छित पहुचाया जा रहा है वही लोगों को चिंता इस बात की है कि मौसम विभाग ने लिए 24 घंटे के लिए भारी बारिस की चिताबनी जारी की है जिसके चलते राजकोर्ट में आज स्कूल कॉलिज भी बंद रहे आपको बता दे कि मुसलाधार बारिस के चलते आजी नदी में बाढ़ आ गई इससे जिले के कई गाओं में नदी का पानी घुज गया बार में एक व्यक्ति के बह जाने की भी खबर है वही रामनाथ पुरा में एक मकान ठह जाने से एक व्यक्ति की मौत हो गई आपको बता दे कि आजी डैम भी ओवर्फलो हो चुका है इसे आजी नदी अपने टब को छोड़ती जा रही है और दरजनों गाओं के जलमक्न होने का खत्रा भी मंडरा रहा है वही रसके टेम बार ग्रस्त गाओं में पहुच रही है भीरो रिपोर्ट आई पियन